नमस्कार, मैं sushmita kanjilal आप सब लोगों का फिर से एक बार स्वागत करती हूँ। पिछली बार मैं आप लोगों को लेकर गई थी एक मायावी दुनिया में, यानी कि कलाओं की दुनिया में। मैंने सैर कराया था आपको उस मायावी दुनिया की और मैंने बताया था कि ये दुनिया इतनी मायावी क्यों है, इतना विचित्र क्यों है। अब जब आप लोग जान ही चुके हैं इस मायावी दुनिया के बारे में, कलाओं की दुनिया के बारे में, तो आज मैं आप लोगों को लेके चलूँगी और बताऊंगी कि इस कला की दुनिया में ऐसी कौन सी गतिविधियां होती हैं, ऐसे कौन से कार्य होते हैं जो आपको इतना आकर्षित करते हैं, अपनी ओर खींचते हैं ये आपको एक चुंबकीय शक्ति की तरह। आइए तो अब हम इस बात पर चर्चा करते हैं कि आखिर कला इस शब्द का अर्थ क्या है। संस्कृत में एक श्लोक है, भावाविष्करणम कला, अर्थात जो प्रक्रिया हमारे मन में उठने वाली भावों की अभिव्यक्ति कराए वही कला है। जैसा कि मैंने आपको अपने पिछले एपिसोड में बताया था कि कला यानी अभिव्यक्ति, कला की दुनिया अभिव्यक्ति की दुनिया होती है। अपने व्यक्तित्व की, अपने विचारों की और अपने भावों को अभिव्यक्त करने की एक खूबसूरत सा रास्ता होता है ये कला। और क्योंकि हम सब मनुष्य हैं, तो इस पूरे संसार में मनुष्य से ज़्यादा भावनाशील प्राणी कोई दूसरा नहीं है। मनुष्य एक भावनाशील प्राणी है, तो वो अपने आसपास के वातावरण में जो भी चीज़ सुनता है, देखता है या महसूस करता है और उसके मन में एक अलग सी प्रतिक्रिया होती है, वो प्रतिक्रिया ही भाव कहलाती है। और जब ये प्रतिक्रिया, ये विचार किसी भी माध्यम से व्यक्त होता है, वो कला कहलाता है। और आचार्यों ने इन्हीं भावों और विचारों को सुंदरतापूर्वक सजा संवार कर व्यक्त करने की विभिन्न प्रणालियों को ही कला का नाम दिया है। जैसे चित्रकार अपने चित्रों के द्वारा, मूर्तिकार अपने प्रतिमाओं के द्वारा, संगीतज्ञ अपने स्वर लहरियों के द्वारा अपने विचारों और भावों को दूसरों के सामने व्यक्त करता है। और अब यहाँ पर एक छोटा सा ट्विस्ट है, और वो क्या है? वो ये है कि हमारे भावों और विचारों को साधारण रूप से प्रकट कर देना ही कला नहीं कहलाती। तो फिर तो फिर जब हम अपने भावों और विचारों को बहुत ही सुंदरता से और आकर्षक रूप से, जिसको देखकर लोगों को कुछ सीखने को मिले, कुछ आकर्षक हो, कुछ मनोरंजक हो, वो कला कहलाती है। तो अगर हम एक चित्रकार हैं और हम एक चित्र बना रहे हैं, तो देखने वाला व्यक्ति सबसे पहले ये देखता है कि वो कितना सुंदर लग रहा है, कितना आकर्षक लग रहा है, उसमें कितने रंगों का प्रयोग किया गया है, उसकी आत्मा क्या है, उस चित्र में क्या बताने की कोशिश की जा रही है। तो इसीलिए कहा गया है, भावों को साधारण रूप से प्रकट करना कला नहीं है, बल्कि उसको सजा संवार कर सुंदरता से प्रकट करना ही कला है।
तो अब हम बात करते हैं कि kala ke kitne prakar होते हैं। कला के दो प्रकार होता है, एक upyogi kala, एक ललित कला। upyogi kala जो कि नाम से ही पता चल रहा है, जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में उपयोग किए जाते हैं वो सब कला, जैसे कुकिंग, खाना बनाना। खाना ये भी एक कला है, किस तरीके से बनाया जा रहा है, कितना स्वाद है। जैसे कि स्टिचिंग, जिसके अंदर सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, ये सारी चीज़ें आती हैं। और एक चीज़ है, वो है शब्दों का इस्तेमाल, बोलना। कभी कभार क्या होता है कि जब हम किसी व्यक्ति से बात करते हैं और उसकी बातें सुनकर हमें बहुत अच्छा लगता है, हमें ऐसा महसूस होता है कि हमें उसके साथ बात करनी चाहिए या उसकी बातों को सुनना चाहिए, तो वो भी एक कला है कि किस प्रकार से आप अपने शब्दों का इस्तेमाल करके अपने भावों को व्यक्त कर रहे हैं। तो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में उपयोग होने वाली इन प्रक्रियाओं को upyogi kala कहते हैं। और कला का दूसरा भेद है ललित कला, यानी कि फाइन आर्ट्स। ललित कला के अंतर्गत पांच प्रकार की कलाएं मानी गई हैं: स्थापत्य कला, मूर्ति कला, चित्रकला, संगीत कला और काव्य कला। भारतवर्ष में इन सभी कलाओं को श्रद्धा और सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है। इन्हें मनोरंजन का साधन नहीं, बल्कि इन्हें ईश्वर उपासना का जरिया समझा जाता है। प्राचीन भारतीय कला साधकों ने स्पष्ट रूप से कहा है, विश्रांति यस्य संभोगी सा कला न कला मता, लीयते परमानंदे ययात्मा सा परा कला। अर्थात जिसका उद्देश्य केवल भोग और मनोरंजन है वह कला नहीं है, जो परमानंद में लीन कर दे वही सच्ची कला है। वैसे तो इस कला की दुनिया की कोई सीमा नहीं है, परंतु फिर भी एक छोटी सी कोशिश है ये हमारी, हमारे YouTube channel के माध्यम से कि kala ke kitne prakar होते हैं ये आप तक पहुंचाने की। और हमारे आगे आने वाले एपिसोड्स में इन सभी कलाओं की विस्तृत जानकारी देने का प्रयास हम करेंगे। इन सभी कलाओं के बारे में और अधिक जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, लाइक करें इस वीडियो को, शेयर करें इस वीडियो को और कमेंट करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नमस्कार।